Welcome to AV classes for civil services. जैसा कि आप जानते हैं, AV classes for civil services में इंडियन ज्योग्राफी नाम की एक सीरीज़ चल रही है। ये आज का ग्यारहवां लेक्चर होगा। इससे पहले के लेक्चर आपने नहीं देखे हैं तो प्लीज़ देखिए और इस चैनल को लाइक एंड शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, ठीक है। जैसा कि हम जो जानते हैं कि मैं अभी तक इंडियन ज्योग्राफी में आ, नदियों के बारे में पढ़ा रहा था। जो उत्तर भारत की नदियाँ थी, जो हिमालय नदियाँ थी, वो सारी हो गई हैं, जैसे कि सिंधु नदी सिस्टम, गंगा नदी सिस्टम और ब्रह्मपुत्र नदी सिस्टम, ठीक है। उसके बाद पश्चिम की ओर बहने वाली नदियाँ और पूरब की ओर बहने वाली नदियाँ भी हो चुकी हैं। आज हम इसी दिशा को आगे बढ़ाते हुए आज हम स्टार्ट करेंगे कि जो प्रायद्वीपीय भारत की महत्वपूर्ण नदियाँ हैं, जैसे गोदावरी, कृष्णा और कावेरी, इनकी सहायक नदियों के बारे में पढ़ेंगे, क्योंकि सहायक नदियाँ, इनकी सहायक नदियाँ हमेशा कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछता ही पूछता है, चाहे वो पीसीएस हो, चाहे आर ओ आर हो, और या तो छोटे लेवल के ए पेट वगैरह हो या ट्रिपल एस सी का कोई भी एग्ज़ाम हो, और एस एस सी में भी पूछा जाता है। तो इसको बहुत ध्यान से पढ़ते। ये एक तो जैसे कि एक फैक्चुअल है, बहुत ज़्यादा फैक्चुअल, इसमें कोई कंसेप्ट नहीं है। अगर इस चैप्टर को आप दो तीन बार एक पढ़ेंगे थोड़ा सा माइंड लगा के, तो डेफिनेटली आपको याद हो जाएगा, माइंड में बैठ जाएगा। रटने की कोई ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल भी रटना नहीं है, बस पढ़ते जाइए, एक दो बार वीडियो देखिए, बस हो जाएगा, ठीक है। चलते हैं अपने लेक्चर की तरफ। जैसा कि हम आज मैं बताऊंगा गोदावरी, कृष्णा और कावेरी की सहायक नदियाँ। तो कौन कौन सी हैं? गोदा गोदावरी कहाँ से निकलती है? ये यहाँ से निकलती है, त्र्यंबक से, ठीक है। त्र्यंबक कहाँ पे है? ये ये कहाँ है? महाराष्ट्र, ठीक है, औरंगाबाद के महाराष्ट्र से, ठीक है। ये यहाँ से निकलते हुए कहाँ पे अपना जल विसर्जित करती है? यहाँ पे, कहाँ पे? बे ऑफ बंगाल में, बे ऑफ बंगाल में, ठीक है। और इसमें जल विसर्जित करने से पहले ये एक बड़ा सा डेल्टा भी बनाती है। मैंने बताया था ना, पश्चिम की ओर बहने वाली नदियाँ डेल्टा नहीं बनाती, वो एस्चुरी बनाती हैं, ठीक है। और पूरब की दिशा की ओर बहने वाली नदियाँ डेल्टा बनाती हैं। तो ये नदियाँ डेल्टा बनाती हैं। यहाँ से गाद और जो मलबा लेके आती हैं वो यहाँ पे विसर्जित करती हैं, क्योंकि यहाँ पे ढलान कम हो जाती है और ये वृद्धावस्था में पहुँच जाती हैं, ठीक है। तो यहाँ पे उनका प्रवाह थोड़ा धीमा हो जाता है, इसलिए वो कई धाराओं में बढ़ जाती हैं यहाँ पे, इसलिए वहाँ पे डेल्टा बनता और ये फिर बाद में डेल्टा बनने के बाद में यहाँ पे अपना जल बे ऑफ बंगाल में प्रवाहित करते हैं। ये दक्षिण भारत की सबसे बड़ी नदी है, कौन सी? महानदी, ठीक है। ये कौन सी है? महानदी, महानदी, सॉरी गोदावरी, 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 ओके। ये दक्षिण भारत की सबसे बड़ी नदी है, ठीक है। इसकी अब देख लेते हैं कौन कौन से इसके ट्रिब्यूटरी हैं, ठीक है। सबसे पहले यहाँ पे ये जैसे इसका उद्गम हो गया त्र्यंबक से, वो उसके बाद सबसे पहले ये दुधना और पूर्णा नदी से आके इसमें मिलेंगी, ठीक है। दुधना रिवर इसमें आके मिलेगी और दुधना में पूर्णा नदी आके मिलेगी। तो ये डायरेक्ट पूर्णा जो है वो गोदावरी की सहायक नदी नहीं है, ठीक है, जो कि दुधना है, दुधना क्योंकि डायरेक्ट गोदावरी में आके मिलती है। ओके, इसके आगे जब बढ़ेंगे तो मंजरा या मंजीरा नाम की एक नदी इसमें आके मिलेगी, किसमें? गोदावरी नदी में, ठीक है। मंजीरा, मंजीरा किसकी सहायक नदी है? गोदावरी नदी की, ठीक है। उसके बाद और आगे बढ़ेंगे पूरब की तरफ तो पेनगंगा, वेनगंगा और वर्धा, ये दोनों वेन, वर्धा और वेनगंगा किसमें आके मिलेंगी? पेनगंगा में, ठीक है। पेनगंगा में आके वर्धा और वेनगंगा आके मिलेंगी और ये फिर वेनगंगा किसमें? गोदावरी में आके मिलेगी, ठीक है। फिर ये आगे बढ़ेंगे तो प्राणहिता, एक दो बार अभी I S P C S में भी आ चुका है, प्राणहिता, इंद्रावती किसकी सहायक नदियां हैं, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कभी भी आ सकते हैं, ये भी बाउंसर की तरह है, अगर आएगा तो आपको डेफिनेटली फ़ायदा ही करके जाएगा और इसमें बहुत ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है, माइंड भी नहीं लगता, ठीक है। तो ईजी टॉपिक है काफ़ी, एक दो बार देखिए और बहुत अच्छा हो जाएगा फिर, ठीक है। तो देखते हैं ये प्राणहिता नदी है, ठीक, प्राणहिता नदी भी एक गोदावरी की सहायक नदी है। उसके बाद मंजरी और सलेरू, सलेरू में मंजरी आके मिलेगी, उसके बाद ये मंजरी जो सलेरू है ना ये गोदावरी में आके मिलेगी, ठीक है। इंद्रावती नदी है, इंद्रावती भी आके इसमें मिलेगी, फिर उसके बाद ये बे ऑफ बंगाल में गोदावरी अपना पानी विसर्जित करेगी, ठीक है। इतनी सहायक नदियाँ हो गई, कौन कौन सी हो गई लिख देते हैं, ठीक है। गोदावरी की सहायक नदियाँ दुधना, दुधना, ठीक है, और उसके बाद ये पेनगंगा, पेनगंगा, ठीक है। इसके बाद है प्राणहिता, प्राणहिता, ठीक है। उसके बाद सलेरू, सलोरी, इसके बाद इंद्रावती, इंद्रावती, ठीक है। इस तरह से ये इतनी किसकी? गोदावरी की सहायक नदी हैं। इसमें इस तरह से क्वेश्चन पूछ लेता है, जैसे कि दो सहायक नदी इसकी दे देगा गोदावरी की और दो कावेरी की दे देगा, ठीक है। इसमें पूछेगा, क्वेश्चन दे देगा, उसमें पूछेगा कि कौन-कौन सी गोदावरी की सहायक नदी है, तो उनको छांटो। तो इसमें विकल्प दे देगा एक और दो, दूसरा विकल्प दे देगा दो और तीन, तीसरा विकल्प दे देगा, दे देगा चारों, और इसमें चौथा विकल्प देगा दो और तीन, ठीक है। इस तरह से एक दो एंड तीन इस तरह से दे देगा, ठीक है। तो ये भी काफ़ी वो, आ, इसमें सावधानी बरतने की ज़रूरत है, ठीक है। इसमें थोड़ा सा एक बार पढ़ लेंगे तो हो जाएगा। तो ये किसकी सहायक नदियाँ हैं? गोदावरी की सहायक नदियाँ हैं। उसके बाद नीचे चलते हैं तो कृष्णा आएगी। दक्षिण में कौन सी नदी आएगी? कृष्णा, ठीक है, कृष्णा नदी। ये कौन सी है? कृष्णा नदी। कृष्णा नदी भी ये इसकी सहायक मुख्य सहायक नदी है कोयना। कृष्णा की कौन सी सहायक नदी है? ये कोयना। कोयना किसकी सहायक नदी है? कृष्णा की। और मुख्य एक सहायक नदी है तुंगभद्रा, तुंगभद्रा, भद्रा किसकी सहायक नदी है? कृष्णा नदी की, ठीक है। ये तुंगा और भद्रा दो सहायक न-, दो नदियों से आके मिलने से तुंगभद्रा नदी का निर्माण होता है, ठीक है। उसके बाद तुंगभद्रा नदी कृष्णा में आके मिलती है और ये फिर बाद में अपना जल कहाँ पे? बे ऑफ बंगाल में विसर्जित करती है। तुंगभद्रा और भीमा दो महत्वपूर्ण नदी हैं और बड़ी नदी है, ठीक है। किसकी? कृष्णा नदी की और भीमा, ओके। ये कृष्ण किसकी नदी है? कृष्णा नदी की। उसके बाद देख लेते हैं इस, इसी के साथ में कई ऐसी नदियां हैं, लेकिन इस यहाँ पे जगह ना होने के कारण मैं आपको ऐसे ही बता दे रहा हूँ कौन-कौन सी इसकी सहायक नदी है, ठीक है। एक कुंडाली सहायक नदी है, कुंडाली कौन-कौन सी? कुंडाली है, और एक वेना है, ठीक है, बेना है, एक है कोयना हो चुका है, ठीक है, पंचगंगा है, पंचगंगा है, ओके, दूध गंगा है, दूध गंगा है, ठीक है, घाट प्रभा, घाट प्रभा और माल प्रभा, माल प्रभा और मूसी, ठीक है, मूसी, मूसी, मूसी नदी के किनारे कौन सा शहर है? हैदराबाद, ठीक है, हैदराबाद शहर मूसी नदी के किनारे पर है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये भी पूछ लेता है बहुत एग्जाम में, ठीक है। और भीमा, ठीक है, भीमा, भीमा हो चुका है, ठीक है, इतनी नदी हो गई। अब ये हो गया, एक बार और देख लेते हैं कौन सी? कोयना, तुंगभद्रा, भीमा, कुंडाली, when, vena, Panchganga, Doodhganga, Ghataprabha, Malaprabha, Musi. ये इतनी नदियां किसकी हैं? किस सहायक नदियां? कृष्णा की सहायक नदियां हैं। किसकी? कृष्णा की सहायक नदियां हैं, ठीक है। तो ये एक दो बार वीडियो देखिएगा, बहुत क्रिस्टल क्लियर हो जाएगा कॉन्सेप्ट, और इसको रटना बिल्कुल नहीं पड़ेगा। एक बार समझ में आ जाएगा नाम तो आपको याद रहेगा। अगर आप चाहें तो एक पेप-, एक पेपर में लिख भी सकते हैं, एक पेज में ये आराम से आ जाएगा बहुत अच्छे से। एग्जाम के एक दिन पहले आप रिवाइज कर सकते हैं, ठीक है। तो उसके बाद अब आएंगे नीचे कावेरी, ठीक है, कावेरी, कावेरी नदी एक महत्वपूर्ण नदी है। ये दक्षिण भारत की पवित्रतम नदी है और दक्षिण भारत की गंगा भी इसे बोलते हैं, ठीक है। जैसे उत्तर भारत में गंगा है, उसी तरह ये पवित्र नदी दक्षिण भारत के लिए है और इसमें, अ, हमेशा जल रहता है, ठीक है, क्योंकि ये प-, अ, पूरब से आने वाले मानसून और पश्-, पूरब से आने वाले मानसून और पश्चिम से आने वाले मानसून दोनों से जल प्राप्त करता है, ठीक है। ये मतलब सतत वाहिनी र-, नदी है, इसमें सालों साल पानी रहता है, जबकि इन नदियों में सालों साल पानी नहीं रहता है, ठीक है। ये, अ, जो, जो बार-, बरसात के मौसम में इनमें ज़्यादा बारिश, अ, पानी रहता है, और जब कि ठंडी जब आती है ना, शरद की ऋतु होती है, तो इनमें बहुत कम पानी रह जाता है या सूख जाती हैं ये नदियाँ, ठीक है।
तो आगे देखते हैं कावेरी नदी। कावेरी नदी की कौन कौन सी सहायक नदी है? सबसे पहले ये आके हरंगी नदी आके मिलेगी, ठीक है। यहाँ से हरंगी नदी किसमें? कावेरी नदी में आके मिलेगी, ठीक है। ये एक महत्वपूर्ण नदी है। उसके बाद हेमावती आके मिलेगी। उसके बाद स्वर्णवती, स्वर्णवती किसकी सहायक नदी है? कावेरी की सहायक नदी है। एक स्वर्ण रेखा है, वो सहायक नदी नहीं है कावेरी की, ठीक है। उसके बाद देखेंगे भवानी नदी, ठीक है, भवानी भी आके कावेरी नदी में आके मिलेगी। उसके बाद अमरावती, एक अमरावती शहर भी है तमिलनाडु में और एक अमरावती ये है, ठीक है, नदी है अमरावती के नाम से, तो ये भी किसकी सहायक नदी है? कावेरी नदी की सहायक नदी है। अब इन, ये सहायक नदियाँ पूछ लेता है कॉम्पिटेटिव एग्जाम में, और ये बहुत महत्वपूर्ण भी है क्योंकि ये आपको बोनस दे के जाएगा। इसमें टाइम बिल्कुल नहीं लगेगा, अगर छोड़ के गए तो अपना लॉस करके जाएंगे, ठीक है। इसलिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको अच्छे से पढ़िए, दो चार बार इस वीडियो को देखिए और एक पेपर में आप नोट्स भी बना सकते हैं इसका, ठीक है। तो थैंक यू.